आज हम फिर से बनाएंगे edible sprinkles और वो भी घर पे दो दिन पहले मैंने जो वीडियो अप्लेट किया था colorful sprinkles वाला अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज देख लीजे कि वो मैंने कैसे बनाया है और आज हम बनाएंगे glitter वाला sprinkles तो अगर आपके पास edible glitter है तो आप भी यह try कर सकते हो यह sprinkles बना सकते हो और कोई भी food item पे आप उसको decoration के लिए use कर सकते हो ठीक है तो इसके लिए हमें लेना है sugar जो बड़े दानों वाली रती है वो और यह glitter जो है वो थोड़ा dry होता है तो इसको इसके अंदर पानी नहीं डाल सकते तो मैंने क्या किया है शुगर के अंदर एक दो ड्रॉप्स पानी डाला है और यह glitter डाला है मैंने इसके अंदर बन एंड हाप स्पून जो मेरे पास छोटी वाली थी एकदम स्मॉल होई वाला तो इसको डालने के बाद अच्छे से mix करना है एकदम अच्छे से proper mix करना है तो यह mix होने के बाद यह जो पानी था उसके वाज़े से यह जो glitter है वो sugar के उपर अच्छे से coat हो जाएगा और यह दिखो दिखने में मस्त लगेगा diamond जैसा लेकिन मुझे थोड़ा glitter कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा और glitter डाला और उसको अच्छे से mix किया तो उसके बाद उसका look बहुत ही कि वो कि बाई